C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर छत्तीस, Sabaq पाँच, हज़रत अली का इंसाफ। दो मुसाफिर कहीं जा रहे थे। रास्ते में खाने का वक्त हो गया। उन्हें भूख लगने लगी। एक मुसाफिर के पास पाँच रोटियाँ थीं और दूसरे मुसाफिर के पास तीन। अभी उन्होंने खाना नहीं शुरू किया था कि एक और मुसाफिर उधर से गुजरा। उन्होंने उसे भी खाने पर बुला लिया। अब तीनों ने मिलकर खाना खाया। तीसरा मुसाफिर खाने के बाद जाने लगा तो उसने उन दोनों को आठ दिरहम दिए। अब सवाल ये था कि ये आठ दिरहम कैसे बांटे जाएँ। जिस मुसाफिर की पाँच रोटियाँ थीं, उसने कहा,
पाँच दिरहम मैं ले लूँ, मेरी पाँच रोटियाँ थीं। तीन दिरहम तुम ले लो, क्योंकि तुम्हारी तीन रोटियाँ थीं।
जिस मुसाफिर की तीन रोटियाँ थीं, उसने कहा,
इस मुसाफिर ने हम दोनों के हिस्से में से खाया है, इसलिए हम दोनों आठ दिरहम बराबर बराबर बांट लें। चार दिरहम तुम ले लो, चार दिरहम मैं ले लूँ।
इस बात पर दोनों में बहुत झगड़ा हुआ। ये उस जमाने की बात है जब हज़रत अली मुसलमानों के खलीफा थे। दोनों मुसाफिरों ने सोचा कि इस झगड़े का फैसला हज़रत अली से करवाएँ। वो दोनों हज़रत अली के पास पहुँचे। हज़रत अली ने जब उनकी बात सुनी तो उस मुसाफिर से बोले जिसकी तीन रोटियाँ थीं।
अगर तुम तीन दिरहम ले लो तो फ़ायदे में रहोगे, क्योंकि हिसाब से देखा जाए तो तुम्हारे हिस्से में सिर्फ़ एक दिरहम आता है।
वो मुसाफिर हैरान हो गया। उसने कहा,
ये कैसे हो सकता है?
हज़रत अली ने कहा,
हर रोटी के तीन तीन टुकड़े करो तो आठ रोटियों के कितने टुकड़े हुए?
सफ़ा नंबर सैंतीस। पहला मुसाफिर बोला,
आठ रोटियों के चौबीस टुकड़े हुए।
हज़रत अली ने कहा,
अब ये बताओ कि तीनों में से हर एक के हिस्से में कितने टुकड़े आए?
दूसरा मुसाफिर बोला,
हर एक ने आठ आठ टुकड़े खाए,
हज़रत अली ने कहा,
जिसके पास कुल तीन रोटियाँ थीं। मुसाफिर, अब तुम बताओ, तुम्हारी रोटियों के कितने टुकड़े हुए?
मुसाफिर बोला,
मेरी तीन रोटियों के नौ टुकड़े हुए।
हज़रत अली ने कहा,
तुम्हारे हिस्से में से इस तीसरे मुसाफिर ने कितना खाया?
मुसाफिर ने कहा,
मेरे नौ टुकड़ों में से एक टुकड़ा इसने खाया।
हज़रत अली ने कहा, दूसरे मुसाफिर से।
अब तुम बताओ, तुम्हारी पाँच रोटियों के कितने टुकड़े हुए?
मुसाफिर बोला,
मेरी पाँच रोटियों के पंद्रह टुकड़े हुए।
हज़रत अली ने कहा,
इनमें से कितने टुकड़े तुमने खाए और कितने टुकड़े तीसरे मुसाफिर ने?
मुसाफिर बोला,
उनमें से आठ टुकड़े मैंने खाए और सात टुकड़े इस मुसाफिर ने खाए, जिसने आठ दिरहम दिए।
हज़रत अली ने कहा,
इस तरह तुम सात दिरहम ले लो, क्योंकि इसने तुम्हारे हिस्से में से सात टुकड़े खाए और एक दिरहम अपने साथी को दे दो, जिसके हिस्से में से मुसाफिर ने सिर्फ़ एक टुकड़ा खाया।
दोनों मुसाफिरों की समझ में बात आ गई और उन्होंने हज़रत अली की बात मान ली। आपने देखा कि हज़रत अली कितने अक्लमंद थे। उन्होंने कितना सही इंसाफ किया। सफ़ा नंबर अड़तीस, मश्क, लफ्ज़ और मानी।
इंसाफ,
न्याय, फैसला करना।
दिरहम,
अरब मुल्कों में चलने वाला सिक्का।
खलीफा।
कायम मकाम, जानशीन। गौर कीजिए।
किसी भी मसले को सुलझाने के लिए गौर व फ़िक्र ज़रूरी है। फैसला दलील और इंसाफ की बुनियाद पर मबनी होना चाहिए।
लालच और लड़ाई झगड़े से बचना चाहिए। मिलजुल कर रहने ही में भलाई है। सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, हज़रत अली कौन थे?
दो, तीसरे मुसाफिर ने खाने के बाद क्या किया?
तीन, दोनों मुसाफिर आपस में क्यों लड़ रहे थे?
चार, दूसरा मुसाफिर हज़रत अली की बात सुनकर हैरान क्यों रह गया?
पाँच, तीसरे मुसाफिर ने दोनों के हिस्से में से कितने कितने टुकड़े खाए?
दिए गए जुमलों को सही लफ्जों से पूरा कीजिए।
एक मुसाफिर के पास खाली जगह रोटियाँ थीं।
सात या पाँच या चार,
दो, तीसरे मुसाफिर ने उन दोनों को खाली जगह दिरहम दिए।
आठ या छह या तीन। सफ़ा नंबर उनतालीस।
तीन, ये उस जमाने की बात है जब हज़रत अली मुसलमानों के खाली जगह थे।
हाकिम या खलीफा या बादशाह।
चार, तुम्हारे हिस्से में सिर्फ़ खाली जगह आता है।
तीन दिरहम या एक दिरहम या दो दिरहम।
पाँच, दोनों खाली जगह की समझ में बात आ गई।
मुसाफिरों या दोस्तों या भाइयों। दिए गए लफ्जों से जुमले बनाइए।
इंसाफ, मुसाफिर, दिरहम, रोटी, खलीफा।
यहाँ कुछ सवाल दिए गए हैं। उन सवालों में से हर एक के चार जवाब दिए गए हैं। सही जवाब बताइए।
सवाल है, दोनों मुसाफिरों में इस बात पर झगड़ा हुआ कि
एक, हर एक को चार दिरहम मिल रहे थे।
दो, आठ दिरहम काफ़ी ना थे।
तीन, एक को सात और दूसरे को एक दिरहम मिल रहा था।
चार, किसको कितने दिरहम मिलने चाहिए? दूसरा सवाल, दोनों हज़रत अली के पास किस लिए गए?
एक, उनको पैसा देने।
दो, उनसे और पैसा मांगने।
तीन, उनसे फैसला करवाने।
चार, उनको अपना फैसला सुनाने। अगला सवाल है, हज़रत अली के फैसले के मुताबिक दूसरे मुसाफिर के हिस्से में कितने दिरहम आ रहे थे?
एक, चार दिरहम।
दो, एक दिरहम।
तीन तीन दिरहम।
चार, पाँच दिरहम।
सफ़ा नंबर चालीस।
अगला सवाल है, तीसरा मुसाफिर कब आया?
एक, जब दोनों मुसाफिर रोटियाँ खा चुके।
दो, खाना शुरू करने से पहले।
तीन, जब दोनों रास्ते में चल रहे थे।
चार, इनमें से कोई नहीं। अगला सवाल है, पहले मुसाफिर ने पाँच दिरहम क्यों लेने चाहे?
एक, क्योंकि उसके साथी ने तीन दिरहम ले लिए।
दो, क्योंकि वो ज़्यादा बड़ा था।
तीन, क्योंकि उसकी पाँच रोटियाँ थीं।
चार, क्योंकि वो बहुत लालची था।
दिए गए जुमलों को वाक़यात की तरतीब के मुताबिक लिखिए।
ये उस जमाने की बात है जब हज़रत अली मुसलमानों के खलीफा थे।
तीसरा मुसाफिर खाने के बाद जाने लगा तो उसने उन दोनों को आठ दिरहम दिए।
दोनों मुसाफिरों ने सोचा कि इस झगड़े का फैसला हज़रत अली से करवाएँ।
अभी उन्होंने खाना नहीं शुरू किया था कि एक और मुसाफिर उधर से गुजरा।
अगर तुम तीन दिरहम ले लो तो फ़ायदे में रहोगे।
एक मुसाफिर के पास पाँच रोटियाँ थीं।
उन्होंने हज़रत अली की बात मान ली।
सफ़ा नंबर इकतालीस। दिए हुए जुमलों में रंगीन अल्फाज के मुतज़ाद लिखकर जुमले मुकम्मल कीजिए।
अभी उन्होंने खाना खाली जगह नहीं किया था कि बाकी लोगों ने खत्म कर दिया।
यहाँ लफ्ज़ ख़त्म का मुतज़ाद लिखिए।
इस बात पर दोनों में बहुत खाली जगह हुआ और बाद में सुलह हो गई।
यहाँ लफ्ज़ सुलह का मुतज़ाद लिखिए।
अगर तुम तीन दिरहम ले लो तो खाली जगह में रहोगे, वरना नुकसान होगा।
यहाँ लफ्ज़ नुकसान का मुतज़ाद लिखिए। यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं। बताइए इमला के एतबार से कौन सा लफ्ज़ सही है?
मीम, सीन, अलिफ, फे, रे, मुसाफिर।
मीम स्वाद अलिफ फे रे मुसाफिर।
मीम सीन अलिफ फे रे मुसाफिर या मीम स्वाद अलिफ फे रे मुसाफिर या मीम से अलिफ फे रे मुसाफिर।
हे सीन अलिफ बे हिसाब या छोटी है सीन अलिफ बे हिसाब या हे स्वाद अलिफ बे हिसाब।
छोटी हे बड़ी ये रे अलिफ नून हैरान या बड़ी हे बड़ी ये रे अलिफ नून हैरान या छोटी हे बड़ी ये रे अलिफ नून हैरान।
अलिफ नून स्वाद अलिफ फे इंसाफ या अलिफ नून शीन अलिफ फे इंशाफ या अलिफ नून सीन अलिफ फे इंसाफ। इस Sabaq से वाहिद और जमा चुनकर खानों में लिखिए। इस Sabaq में लफ्ज़ अक्लमंद आया है, जो दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। इसका मतलब है समझदार। इसी तरह दिए हुए लफ्ज़ों में मंद लगाकर लफ्ज़ बनाइए।
सेहत,
खाली जगह,
हुनर,
खाली जगह,
एहसान,
खाली जगह,
सलीका,
खाली जगह,
ज़रूरत,
खाली जगह, खाली जगह।
दौलत।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़, एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.